दोस्तों, हमारे भारत में चेक बाउंस के बहुत सारे मामले पेंडिंग हैं, लेकिन कई मामलों में देखा यह जा रहा है कि आपने अगर किसी भी व्यक्ति को चेक दिया है तो उस व्यक्ति ने बैंक में लगाया, किन्हीं भी कारणों से उसका चेक बाउंस हो गया, तो उसके पास ऑप्शन ये होता है कि वो एक सौ अड़तीस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के अंतर्गत न्यायालय में परिवाद प्रस्तुत करे आपके खिलाफ और कार्रवाई वहां चलाए। लेकिन लोग दबाव बनाने की नीयत से करते क्या हैं, एक एन आई एक्ट का मुकदमा कचहरी में भी कर देते हैं, इसके बाद चार सौ बीस का मुकदमा, चार सौ उन्नीस का मुकदमा थाने से भी लिखवा देते हैं कि ये व्यक्ति दबाव में आ जाए, जो कि पूरी तरह से विधि विरुद्ध होता है। तो दोस्तों, आइए आज के इस वीडियो में हम यही समझते हैं कि अगर किसी भी व्यक्ति ने चेक बाउंस का मामला ऑलरेडी कोर्ट में कर रखा है, उसके बाद भी थाने से F I R करवा दी है, तो उस मुकदमे को कैसे खत्म करवाना है। दोस्तों, चेक बाउंस के मामले देश में बहुत तेजी से बढ़ रहे थे। इसी को मद्देनजर रखते हुए ये कानून लाया गया N I act, negotiable instrument act. इसमें यह कहा गया कि जो भी चेक बाउंस के मामले होंगे उसमें एक सौ अड़तीस एक स्पेशल सेक्शन बनाई गई। इस सेक्शन में यह कहा गया कि अगर चेक बाउंस का मामला है, किसी व्यक्ति ने आपको चेक दिया, अब आप चेक लेके गए, वो बाउंस हो गया और उससे आप पैसे भी मांग रहे हैं, वो नहीं दे रहा है, तो इस स्थिति में आप उसको पहले लीगल नोटिस भेजेंगे। लीगल नोटिस भेजने के बाद भी अगर वो आपको पैसा नहीं देता है, तब आप उस चेक बाउंस करवा कर और परिवाद के रूप में न्यायालय में एक अपना मुकदमा फाइल करेंगे। अब इसमें क्या होता है, जब परिवाद के रूप में मुकदमा फाइल करें, पहले नो, लीगल नोटिस भेजिए, उसमें दस पंद्रह दिन तीस दिन जो भी टाइम दे वो लगता है। इसके बाद में जब परिवाद लेकर आते हैं न्यायालय में, तो इसमें दो सौ का बयान, दो सौ दो का बयान, गवाहों का बयान, इसमें लग जाते हैं सालों, लोगों के सालों लग जाते हैं। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की स्थिति इस समय ये है। अब लोग क्या करते हैं, वो सोचते हैं सालों मुकदमा लड़ने से अच्छा है कि इसके ऊपर और कोई मुकदमा लिखाकर दबाव बना दिया जाए जिससे कि मेरा पैसा मिल जाए। इस स्थिति में करते ये है कि एन आई एक्ट का तो मुकदमा किए रहते हैं, लीगल नोटिस भेजे रहते हैं, मुकदमा फाइल किए रहते हैं, इसके बाद पुलिस वालों को मिलवा कर चार सौ बीस का भी मुकदमा करवा देते हैं कि भाई इसने मेरे साथ ठगी भी तो की है, अगर मुझे केस दिया तो मेरे साथ भाई चीटिंग भी की इसने, और कहा था पैसे निकल आएंगे, नहीं निकले, ये चीटिंग का भी केस है। लेकिन ये पूरी तरह से विधि विरुद्ध होता है। एक ही अपराध के लिए दो बार दंडित किया नहीं जा सकता है, ये कानून में क्लियर कट बातें लिखी हुई है। दोस्तों, ऐसे मामले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक जजमेंट कौला बीरा बनाम गोरेंटला के मामले में ये कहा कि अगर Cheque bounce का मामला है और एक सौ अड़तीस के तहत कंप्लेंट फाइल की जा चुकी है, तब उस व्यक्ति के विरुद्ध चार सौ बीस का मुकदमा करना abuse of process of law है। सीधा सीधा एक ही अपराध के लिए व्यक्ति को दो बार दंडित नहीं किया जा सकता है। चेक बाउंस हुआ है उसके लिए स्पेशल प्रावधान है, आप जाकर वहां परिवाद अपना प्रस्तुत करिए, वहां से केस लड़िए। ये नहीं है कि वहां परिवाद भी कर दिया है, उसको तलब भी करवा दिया है, यहाँ चार सौ बीस का भी केस लगाए हुए बैठे हैं आप, ये नहीं चल पाएगा। तो दोस्तों अगर कोई भी व्यक्ति आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि आपके चेक बाउंस का मामला था और वो व्यक्ति आपके खिलाफ परिवाद पत्र तो प्रस्तुत कर चुका है न्यायालय में एक सौ अड़तीस एन आई एक्ट के तहत, और आपके खिलाफ FIR भी लिखवा दिया है, तो आपको करना ये होगा, उस FIR की कॉपी लेनी है किसी भी तरह से और ऑनरेबल हाई कोर्ट आना है और वहाँ FIR क्वेश्चनिंग की एक आपको पिटीशन मूव करनी है। जब आप FIR क्वेश्चनिंग की पिटीशन मूव करें तो जो एन आई एक्ट का मामला उसने वहाँ दायर कर रखा है उसकी सर्टिफाइड कॉपी भी कोर्ट से निकलवा के लेके आएँ, उसको मेंशन करें कि एन आई एक्ट का ऑलरेडी मामला इन्होंने कर रखा था, इसके बाद में भी मेरे खिलाफ किसी भी सेक्शन में चार सौ उन्नीस बीस में कुछ भी इन्होंने थाने से भी FIR करवा दी है। और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जो मैंने जजमेंट बताया इसको कोट करिए। इसके बाद में हंड्रेड परसेंट आपकी FIR क्वेश हो जाएगी और आप उस मामले से बच जाएंगे। या हाई कोर्ट ये आदेश दे देगा कि या तो चार सौ बीस वाला ही मुकदमा चलेगा या एन आई एक्ट वाला ही मुकदमा चलेगा, ये दोनों मुकदमा एक ही अपराध के लिए नहीं चल सकता है। और ये जनरल प्रैक्टिस हो गई है लोगों की कि वो दोनों मुकदमा करते ही करते हैं। मैंने कई बार देखा है कि कचहरी में भी लोग, अधिवक्ता कई बार उनको सलाह दे देते हैं कि एन आई एक्ट तो मैं यहाँ फाइल कर रहा हूँ, उसमें समय लगेगा, तब तक अगर पुलिस से आप FIR करवा सकते हैं तो करवा दीजिए। लेकिन ये बिल्कुल गड़बड़ प्रैक्टिस है। एक ही अपराध के लिए व्यक्ति को दो बार दंडित नहीं किया जा सकता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि एक ही अपराध के लिए आपको दो बार दंडित कर, किया करने का या प्रयास किया जा रहा है, तो आप ऑनरेबल हाई कोर्ट का सहारा ले सकते हैं। हाई कोर्ट से आपको रिलीफ ना मिले तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का रास्ता तो आपके लिए खुला हुआ है। साफ साफ विधि व्यवस्था बनाई गई है, ऐसा संभव नहीं हो सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप सभी के लिए नॉलेजेबल रहा होगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।